जय सिया राम दोस्तों तो आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी कथा के बारे में, जिससे आपको ये पता चलेगा कि आखिर क्यों शनिदेव भगवान हनुमान जी से थर थर कपकपाते हैं और उन शनिदेव की वक्री दृष्टि जो है वो क्यों भगवान हनुमान के, भगवान बजरंगबली के भक्तों पर नहीं पड़ती है। आखिर ऐसा क्या हुआ था कि जो भगवान शनिदेव हैं जो उन्होंने ये वरदान दिया था हनुमान जी को कि वो उनके भक्तों को कभी भी कभी भी परेशान नहीं करेंगे। तो चलिए जानेंगे आज हम उसी कथा के बारे में। तो हम ज़्यादा देर नहीं करते हैं, टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। कहते हैं कि सभी देवी और देवताओं पर भगवान शनिदेव ने अपनी वक्र दृष्टि डालकर उनका कुछ ना कुछ बुरा तो ज़रूर किया है। हम सभी जानते हैं कि जब भी शनिदेव की दशा, महादशा चलती है या उनकी साढ़े साती हो, ढैया हो, जब भी इसका समय आता है व्यक्ति के जीवन पर, तो व्यक्ति का जो जीवन होता है वो बहुत ही संघर्षमय बना देते हैं और वो इतना परेशान कर देते हैं इस दशा में कि व्यक्ति को ऐसा लगता है कि उसके पास कुछ बचा ही नहीं है। तो आइए जानेंगे कि कैसे हनुमान जी की आराधना करने से आप शनिदेव की वक्री दृष्टि से बच सकते हैं। तो हम सभी जानते हैं कि जो वक्री दृष्टि होती है वो शनिदेव की, वो बहुत ही खतरनाक होती है, परंतु वे हनुमान जी के समक्ष बेबस हो जाते हैं। और दूसरी ओर ये भी कहा जाता है कि जो हनुमान जी का परम भक्त होता है उस पर शनिदेव की वक्री दृष्टि का असर तो होता ही नहीं है। साथ ही साथ भगवान हनुमान यानी कि बजरंग बली के जो भक्त होते हैं वो शनिदेव की साढ़े साती या ढैया के असर में भी नहीं आते हैं, ना उस ढैया का ना साढ़े साती का असर उनके भक्तों पर पड़ता है। तो चलिए जानते हैं उस कथा के बारे में। तो पौराणिक मान्यताओं के अनुसार हुआ ये कि एक बार शनिदेव हनुमान जी के पास आते हैं और कहते हैं कि मैं आपको सावधान करने आया हूँ कि कृष्ण लीला के समापन के बाद कलयुग का आरंभ हो चुका है। इस कलयुग में देवता धरती पर नहीं रह सकते, क्योंकि जो भी धरती पर रहेगा उस पर मेरी साढ़े साती का असर ज़रूर से होगा, इसीलिए आप पर भी इसका प्रभाव होने वाला है। इस पर हनुमान जी कहते हैं कि जो भी देवता या मनुष्य राम की शरण में रहता है उस पर तो काल भी का काल का भी कुछ प्रभाव नहीं रहता, इसलिए आप मुझे छोड़कर कहीं और जाइए। तो इस पर शनिदेव कहते हैं कि मैं सृष्टिकर्ता के विधान के विवश हूँ, आपके ऊपर मेरी साढ़े साती अभी से ही प्रभावी हो रही है, इसीलिए आज मैं अभी आपके शरीर पर आ रहा हूँ, इसे कोई टाल नहीं सकता। तब हनुमान जी कहते हैं ठीक है आ जाइए, परंतु ये बताइए कि मेरे शरीर पर आप कहाँ आ रहे हैं। तो इस पर शनिदेव बड़े गर्व में रहकर कहते हैं कि ढाई साल आपके सिर पर बैठकर आपकी बुद्धि को मैं विचलित करूंगा।
अगले ढाई साल आपके पेट में रहकर आपके शरीर को अस्वस्थ करूँगा और अंतिम ढाई साल पैर पैर पर रहकर आपको भटकाता रहूँगा। ऐसा सब कुछ जो है शनिदेव ने हनुमान जी को कहा। तो इतना कहकर शनिदेव हनुमान जी के माथे पर जाकर के बैठ गए। माथे पर बैठते ही हनुमान जी को खुजली होने लगी तो उन्होंने एक पर्वत उठाया, पहाड़, और अपने माथे पर रख लिया। तब उस पर्वत से दबकर, घबराकर शनिदेव बोले कि ये क्या कर रहे हो आप? तो यह सुनकर हनुमान जी ने कहा कि आप अपना काम कीजिए और मुझे मेरा काम करने दीजिए। मैं अपने स्वभाव से विवश हूँ, मैं इसी प्रकार ही खुजली को मिटाता हूँ। ऐसा कहकर हनुमान जी एक और पर्वत अपने सर पर रख लेते हैं, जिससे शनिदेव और दब जाते हैं और हैरान हो, परेशान होकर कहते हैं कि आप इन पर्वतों को उतारिए, मैं आपसे समझौता करने के लिए तैयार हूँ। शनिदेव जी उनसे इस प्रकार कहते हैं, लेकिन हनुमान जी उनकी कुछ सुनते ही नहीं हैं और तीसरा बड़ा पर्वत उठाकर वापस से अपने सर पर रख लेते हैं। इस बोझ से शनिदेव चिल्लाने लग जाते हैं और कहते हैं कि मुझे छोड़ दो, मैं आपके कभी नज़दीक भी नहीं आऊँगा। लेकिन फिर भी हनुमान जी उनकी पुकार को सुना अनसुना करके चौथा पर्वत भी अपने सर पर रख लेते हैं। तब शनिदेव कहते हैं, त्राही माम त्राही माम करते हुए हनुमान जी से प्रार्थना करते हैं कि मुझे क्षमा कर दीजिए, मैं आप तो क्या आपके भक्त के समीप भी कभी नहीं आऊँगा, कृपया करके मुझे छोड़ दीजिए। यह सुनकर हनुमान जी शनिदेव को उनकी पीड़ा से मुक्त कर देते हैं। शनिदेव जी मुक्त होने के बाद शनिदेव जी का जो गर्व होता है, जो घमंड होता है, वो चूर चूर हो जाता है। इस प्रकार से हनुमान जी ने जो है शनिदेव के घमंड को भी चूर चूर कर दिया। तब शनिदेव हाथ जोड़कर बजरंग बली को कहते हैं कि मैं आपको ये वरदान देता हूँ कि मैं आपके भक्तों के पास कभी भी नहीं आऊँगा। मेरी जो वक्री दृष्टि में, जो साढ़े साती में या जो ढैया में आपकी जो पूजा आराधना करेगा, उसके ऊपर से मेरी दृष्टि का कुप्रभाव सदा सदा के लिए हट जाएगा। दोस्तों, इसीलिए कहा जाता है कि यदि आप शनि पीड़ा से मुक्ति पाना चाहते हैं या शनिदेव आपको बहुत ज़्यादा अत्यधिक परेशान कर रहे हों, तो केवल केवल एक ही देवता हैं, वो है बजरंग बली, जिनकी शरण में आपको जाना चाहिए, जिनकी शरण में जाने से आपके बड़े से बड़े संकट जो हैं टल जाते हैं। ऐसे नहीं बजरंग बली को इतना बड़ा कहते हैं। और बहुत सारे स्रोत हैं, उनके बारे में भी मैं इन्फॉर्मेशन अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करती रहूँगी, तो बने रहिए मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो अभी मैं आपसे ले रही हूँ विदा, हम मिलेंगे किसी एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ, किसी एक नई कथा के साथ। तो अभी के लिए जय जय सिया राम आप सभी लोगों को।